नमस्कार, स्वागत है आपका Ajit Anjum जी के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं नीलू व्यास। आज priyanka gandhi गुजरात के वलसाड में थी और आज उनका अगर आप भाषण सुने तो शायद ही congress का कोई ऐसा नेता होगा जिसने कि आज तक Modi जी को इस तरीके से बेनकाब किया होगा, Modi जी के झूठ को पब्लिक के बीच में इस तरीके से बेनकाब किया होगा। आजकल Modi जी अक्सर सुने जाते हैं ये कहते हुए कि देखिए महिलाओं का मंगलसूत्र छिन जाएगा अगर इंडिया अलायंस की सरकार आ जाएगी, अ, सारे जो गहने और जो जेवर हैं वो इंडिया अलायंस की सरकार लेकर चली जाएगी और माइनॉरिटीज में बांट देगी। तो बार-बार उस भाषण में उन्होंने ये कहा कि 55 साल तक congress ने राज किया था, क्या आपने कभी आज तक ये बात सुनी कि आपके घर में कोई एक्सरे मशीन आई हो और एक्सरे मशीन से congress आपका सारा गहना और जेवर लेके गई हो? साथ में फिर उन्होंने कहा कि Modi जी इस तरीके की बातें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस हिल गया है, बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। साथ में हंसते हंसते उन्होंने ये भी कहा कि वो टीवी पर जब देख रही थी उनके भाषण तो पहले उनको लगा कि उनका वीडियो किसी ने मॉफ कर दिया है, लेकिन कई टीवी चैनल्स पर इस तरीके का जब भाषण लगने लगा तो उनको लगा कि शायद उम्र का तकाजा है और हंसते हुए उन्होंने बोला कि उम्र का तकाजा है इसलिए वो बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि किस तरीके की बकवास प्रधानमंत्री Narendra Modi कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ये देश भारत के इतिहास में पहला प्रधानमंत्री होगा जो मंच से जनता से झूठ बोलता है। मंगलसूत्र पर उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
देश के सबसे बड़े प्रधानमंत्री जी जो सबसे बड़ा पद ले रखे हैं देश में, जिनके पास सबसे ज्यादा सत्ता है, उस पद की गरिमा को, उस पद की गंभीरता को आधार बनाकर ऐसी बकवास की बातें आपके सामने चुनाव के तो वो सोच रहे हैं क्योंकि प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि पद है, क्योंकि पद की गंभीरता है, वो सोच रहे हैं कि मैं ऐसे ही फिजूल की बातें करूंगा और पब्लिक सोचेगी कि ये सच है। ये सच हो सकता है? आप सोचिए, ये सच हो सकता है कि कोई ऐसा राजनीतिक दल सरकार बनाएगा जिसमें एक्सरे लेके आपके घर के अंदर घुसकर आपके गहने निकाल के किसी और को दे देगा? ये सच हो सकता है? अरे क्या इनको समस्या हो गई है हमारे न्याय पत्र से? क्या समस्या हो गई है? हम न्याय कह रहे हैं इसलिए, हम न्याय दिलवाएंगे इसलिए क्योंकि हम कह रहे हैं हम महिलाओं को एक साल, हर साल महिलाओं को एक लाख रुपए देंगे, क्योंकि हम कह रहे हैं कि ये जो सोलह लाख रुपए आपने इस देश के दिए हैं ना अपने दोस्तों को, हम इस देश में बंटवाएंगे।
बस यही तो कह रहे हैं हम। हम कह रहे हैं कि जो स्कीम्स हैं इनसे आपको रोजगार मिलेगा। हम कह रहे हैं कि जो बच्चे स्नातक पास हैं वो भटकेंगे नहीं, रोजगार ढूंढने के लिए हम उनको अप्रेंटिसशिप देंगे, एक लाख रुपए सालाना की कमाई दे देंगे जब तक उनको नौकरी नहीं मिले। हम कह रहे हैं कि किसानों के लिए सुविधा देंगे, स्वस्थ स्वस्थ सुविधाएं देंगे, शिक्षा की सुविधाएं देंगे। और अंकल जी आपको सुना रहे हैं, अंकल जी आपको बता रहे हैं कि हम चोरी करेंगे, हम गहने लेंगे। अरे भैया, सत्तर सालों से देश स्वतंत्र है, पचपन सालों से इस देश में किसकी सरकार रही बताइए जोर से? congress की सरकार रही। कभी किसी सरकार ने ऐसी कोई स्कीम निकाली जिससे कोई एक्सरे मशीन आपके घरों में आकर आपके गहने ले जाए? बताइए। तो क्या हो गया है मोदी जी को? कॉन्फिडेंस तो नहीं हिल गया है? घबरा तो नहीं रहे हैं कि बहकी बहकी बातें कर रहे हैं हर जगह, हर जगह जाके? मतलब मैंने कल टीवी चलाया, मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि ये देश के प्रधानमंत्री बोल रहे हैं। मैंने सोचा किसी ने गलत वो वीडियो मॉर्फ करके कर दिया होगा। फिर दोबारा मैंने किसी दूसरे चैनल पे देखा कि भाई यही कह रहे हैं। फिर मैंने सुना एक्सरे मशीन, मंगलसूत्र, पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं। फिर आगे जाके कुछ और भटकी भटकी बातें कहने लग गए। तो क्यों कर रहे हैं ये? कभी सोचा है आपने? हम्म, क्या सोचा है? उम्र का तकाजा ये भी है।
इसके बाद उन्होंने लगातार ये बातें कही कि इस समय देश को दो दुनिया दिखाई जा रही है। एक जो चमकीली दुनिया जो मोदी जी मंच से बोलते हैं कि सब कुछ ठीक है, हमने ये किया, हमने वो किया, और उस चीज को गोदी मीडिया दोहराता है, और दूसरी तरफ लोगों की सच्चाई है। इस बात को priyanka gandhi ने आज कई बार अपने भाषण में दिखाया कि ये कॉन्ट्रास्ट है, मोदी जी किस तरीके के दावे करते हैं और असलियत में आपकी जिंदगी में कितना बदलाव आया है। बार-बार वो जनता से कह रही थी कि यही सच्चाई है और इसी सच्चाई पर वो बार-बार ध्यान दिला रही थी कि क्या आपके लिए यूनिवर्सिटीज बने, क्या आपके लिए स्कूल बने, क्या आपकी सेहत सही हुई, क्या आपको लोन्स ठीक से मिले। ये सारी बातें उन्होंने कही कि आपके जीवन में किस तरीके का बदलाव मोदी जी लेकर आए हैं। शायद आपको पानी भी पीने को नहीं मिल रहा है। वलसाड का इलाके का उन्होंने जिक्र किया कि आदिवासियों का इलाका है, आ, कई जगह ऐसे हैं जहां पर मोबाइल नेटवर्क नहीं है, पीने का पानी नहीं है। तो इस तरीके की बातें जब मोदी जी बहकी बहकी करते हैं तो जनता को भी समझ में आता है कि पिछले दस सालों से दावे तो बहुत किए गए लेकिन कुछ करके जनता के लिए नहीं दिया गया। और इसी बात को congress के अपने मैनिफेस्टो का ही जिक्र करते हुए कि congress के मैनिफेस्टो का किस तरीके से मुखौल Modi जी अपने झूठ के जरिए उड़ा रहे हैं, और उन्होंने कहानी सुनाई। उन्होंने कहा कि किसी भी बारात में अगर आप जाएंगे तो एक बूढ़े बुजुर्ग होते हैं हमेशा, और वो कोने में बैठकर जनता से बात करते हैं या लोगों से जो बारात में फ्री लोग बैठे रहते हैं उनसे बात करते हैं। और एक बूढ़े अंकल जिस तरीके से बारात में कहानी सुनाते हैं, ठीक उसी तरीके से Modi जी जनता को इस तरीके की बकवास सुना रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि पीएम Modi ने अपने जो पद की गंभीरता है उसको खो दिया है और केवल और केवल वो बकवास कर रहे हैं। और उन्होंने यही कहा कि ऐसा लगता है कि हमारे न्याय पत्र से इनको बहुत बड़ी समस्या हो गई है और इसीलिए वो बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। आइए सुनते हैं क्या कहा उन्होंने।
हर स्तर पे झूठ झूठ झूठ। अब आजकल पता नहीं क्या हो गया है प्रधानमंत्री जी को। घर में शादी होती है, हर परिवार में ऐसा होता है, शादी होती है तो शादी के समय आपने देखा होगा, मैंने बहुत बार देखा है कि हमेशा एक अंकल जी होते हैं जो कोने में बैठ जाते हैं और अपना छोटा सा दरबार लगाते हैं। लगाते हैं कि नहीं होते हैं ना? जो भी बोर हो रहा होता है वो कहता है कि भाई सुनूं मैं अंकल जी क्या कह रहे हैं, जाके सुनते हैं कि अंकल जी क्या कह रहे हैं, आज कुछ ना कुछ नया तो लाएंगे। और अंकल जी सबको अपना ज्ञान देते रहते हैं। देते हैं कि नहीं, है ना? अब आप बताओ, एक दिन अगर आप ऐसे एक शादी में या कहीं भी आप चाय की दुकान में बैठे और एक ऐसे ज्ञान देने वाले अंकल जी बैठे हों और वो कह रहे हैं सबको कि सावधान हो जाओ, अब जब सरकार आएगी ना congress की, तो एक्सरे की मशीन लाकर तुम्हारे घरों में जो बक्से पड़े हैं और जो घरों में तुमने छोटा अपना बचत अपनी की हुई है या तुम्हारी महिलाओं के जो मंगलसूत्र हैं उसको एक्सरे से निकाल के ये सरकार चोरी कर लेगी और किसी और को दे देगी। हंस रहे हो ना? मान लो किसी चाय के दुकान में या किसी शादी में किसी ज्ञान देने वाले अंकल ने ऐसी बात कह दी हो तो आप क्या कहते? आप कहते कि भाई आज तो अंकल ने बहुत बड़ी बात कर ली, खूब गहरी साजिश निकाल दी। हंसते ना? हंसते कि नहीं हंसते? आप कहते हैं कि क्या बकवास कर रहे हैं यार अंकल, कुछ नया सोचो। अब देश की परिस्थिति ये हो गई है कि उसी तरह से देश के सबसे बड़े प्रधानमंत्री जी, जो सबसे बड़ा पद ले रखे हैं देश में, जिनके पास सबसे ज्यादा सत्ता है, उस पद की गरिमा को, उस पद की गंभीरता को आधार बनाकर ऐसी बकवास की बातें आपके सामने चुनाव के समय।
तो वो सोच रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि पद है, क्योंकि पद की गंभीरता है, वो सोच रहे हैं कि मैं ऐसे ही फिजूल की बातें करूंगा और पब्लिक सोचेगी कि ये सच है, ये सच हो सकता है। आप सोचिए, ये सच हो सकता है कि कोई ऐसा राजनीतिक दल सरकार बनाएगा जिसमें एक्सरे लेके आपके घर के अंदर घुसकर आपके गहने निकाल के किसी और को दे देगा। ये सच हो सकता है? अरे क्या इनको समस्या हो गई है हमारे न्याय पत्र से? क्या समस्या हो गई है? हम न्याय कह रहे हैं इसलिए, हम न्याय दिलवाएंगे इसलिए, क्योंकि हम कह रहे हैं हम महिलाओं को एक साल, हर साल महिलाओं को एक लाख रुपए देंगे, क्योंकि हम कह रहे हैं कि ये जो 16 लाख रुपए आपने इस देश के दिए हैं ना अपने दोस्तों को, हम इस देश में बंटवाएंगे। बस यही तो कह रहे हैं हम। हम कह रहे हैं कि जो स्कीम्स हैं,
संविधान के मसले पर भी उन्होंने जमकर प्रहार किया। उन्होंने कहा कि bjp के जो नेता हैं वो छोटे मंचों से संविधान को बदलने की बात करते हैं और जब Modi जी मंच पर आते हैं तो कहते हैं नहीं, हमारी तो ऐसी कोई मंशा नहीं है। तो उन्होंने यही कहा कि bjp की असली मंशा संविधान को बदलने की है। उन्होंने कहा कि 10 सालों में जो उन्होंने राज चलाया है, छोटे नेताओं से वो बुलवाते हैं, छोटे मंचों से छोटे नेता बात करते हैं और जैसे ही सत्ता आती है तो उसके बाद जो उनकी असली नीयत है उस पर वो काम करने लग जाते हैं। साथ में उन्होंने कहा कि bjp ने केवल और केवल संविधान को दुर्बल बनाया है और दुर्बल इस तरीके से बनाया है कि जनता के अधिकार उनसे छिन जाएं और हमेशा के लिए जनता कमजोर हो जाए। उन्होंने ये भी कहा कि सारे संस्थानों को उन्होंने, Modi जी ने किस तरीके से खत्म किया है और जो संस्थान जनता का अधिकार बचाते हैं जैसे कि मीडिया, जैसे कि जुडिशरी, उसको भी Modi जी ने छोड़, छो, छोड़ा नहीं है। और साथ में ये भी कहा कि आ, किसी ने भी उन, कोई उनको टोकता नहीं है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि किसी को उनको चुनौती देने की हिम्मत भी नहीं है और सबका उन्होंने मुंह बंद कर दिया है। और मीडिया क्योंकि अरबपतियों के हाथ में है तो मीडिया तो उनसे कोई सवाल करता नहीं है। तो बात जो संविधान की वो कह रही थी कि किस तरीके से संविधान को खत्म करने की बात भले ही वो खुद ना बोल रहे हो, लेकिन अपने छोटे नेताओं से वो कहलवा रहे हैं ताकि जब तीसरी बार वो सत्ता में आए तो इस संविधान को खत्म कर सके। आज उसी संविधान पर उन्होंने कहा, आइए सुनते हैं।
आज हमने देखा कि कितनी खतरनाक चीज कह रहे हैं कि इनके लोग कह रहे हैं कि संविधान को बदलेंगे। इस संविधान ने ही आपको अधिकार दिया, तो इसको बदलने का क्या मतलब है? इसको बदलने का एक ही मतलब है बहनों और भाइयों, कि ये लोकतंत्र को और भी दुर्बल बनाना चाहते हैं, कि इस देश की जनता को दुर्बल बनाना चाहते हैं। दस सालों में उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे हमारा लोकतंत्र, जिससे आपके अधिकार, चाहे आदिवासियों के अधिकार हों, चाहे दलितों के अधिकार हों, चाहे किसी आम जनता के अधिकार हों, उनको मजबूत करने का काम नहीं किया है। सिर्फ उनको कमजोर करने का काम किया है। और जितने भी ऐसे संस्थान हैं जो लोकतंत्र को बचाते हैं, जो आपको बचाते हैं, आपके अधिकारों को बचाते हैं, उनको कमजोर किया है। चाहे आप मीडिया को लीजिए, एक जमाने में जब हम लोगों की सरकार होती थी तो मीडिया हर रोज हमसे सवाल उठाती थी, हर रोज कहती थी कि भाई सरकार ये गलत कर रही है, वो गलत कर रही है। और ये अच्छा होता है लोकतंत्र के लिए। किसी ने उन्हें टोका नहीं, किसी ने उन्हें जेल में नहीं डाला, किसी ने उन्हें मुंह, उनका मुंह बंद नहीं किया, किसी ने उन्हें खरीदने की कोशिश नहीं की। लेकिन आज जो परिस्थितियां हैं, पूरी मीडिया बिकी हुई है, पूरी मीडिया कुछ बड़े-बड़े खरबपतियों की है, आपको सच्चाई दिखती नहीं है।
महँगाई और बेरोजगारी पर भी प्रियंका खूब जमकर बरसी और उन्होंने कहा कि देखिए अभी तक आपको सिलेंडर्स जो बारह से बारह सौ या तेरह सौ में मिलते थे तो चुनाव आते ही वो सिलेंडर चार सौ का हो जाता है। तो उन्होंने जनता से पूछा कि चुनाव पर अगर, चुनाव आने पर अगर सिलेंडर को चार सौ किया जा सकता है तो अभी तक वो बारह सौ में क्यों दे रहे थे? यानी कि हमदर्दी तब आती है Modi Modi जी को जब चुनाव पास आते हैं। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि अपनी वो छवि मंचों पर कैसी बनाते हैं, सुपरमैन की तरह, कि सुपरमैन आ रहे हैं और शक्तिमान की तरह उन्होंने अपनी एक इमेज बना रखी है कि सारी सत्ता उनके हाथ में है और सुपरमैन है वो। लेकिन उसी सुपरमैन को आज छलनी छलनी किया priyanka gandhi ने ये बोलकर कि ये सुपरमैन नहीं बल्कि महँगाई मैन है। उन्होंने कहा कि Modi जी आप जब जब भी स्टेज पर आए तो आपको लगना चाहिए कि महँगाई मैन आया है, ना कि सुपरमैन। उन्होंने कहा है कि अगर इतनी ही ताकत होती, जैसे बताते हैं कि इनमें इतनी ताकत है कि वो एक चुटकी में किसी भी दुनिया के युद्ध को रोक सकते हैं, तो आज अगर इतनी ही ताकत है और इतना ही छप्पन इंच का सीना था तो एक चुटकी में महँगाई और बेरोजगारी Modi जी क्यों नहीं कम कर पा रहे हैं। और साथ में उन्होंने ये भी बार-बार इस बात को कहा कि जिन लोगों से वो घिरे हुए हैं वो चमचे हैं, वो उनको सही बात नहीं बताते, वो केवल वही बात Modi जी से करते हैं जो Modi जी सुनना चाहते हैं। और कितना Modi जी में अहंकार आ गया है, इस बात को उन्होंने बार-बार दर्शाया कि अहंकार के आगे उन्होंने लोगों की जो समस्याएँ हैं उन, उनको, उन समस्याओं को सुनने के लिए वो राजी नहीं है, क्योंकि इतने अपने अहंकार में डूबे हुए हैं। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि वो छोटी थी तब अपनी पिताजी और दादी के साथ जब वो जाती थी तो अमेठी में लोग पूछते थे कि भाई हमारी सड़क क्यों नहीं बनी, तब हम प्यार से कहते थे कि हमारी दादी बोलती थी और हमारे पिताजी बोलते थे कि बन जाएगी, थोड़ा वक्त दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि मोदी जी तो जनता के बीच में जाते ही नहीं है, वो अहंकार से इतने घिरे हुए हैं कि अहंकार की जो परंपरा है वो मोदी जी ने शुरू की है और उन जो congress का शासनकाल था वो अहंकार वाला काल नहीं था और जनता सर्वोपरि थी, किसान सर्वोपरि थे, इस बात को उन्होंने बार-बार कहा। और साथ में ये भी कहा कि किस तरीके से आंदोलन करते हुए किसानों की बिजली मोदी जी ने काट दी, मोदी जी घर से निकलते ही नहीं है, जब महिला पहलवानों पर अत्याचार होता है तो मोदी जी अपना मुंह सिलकर बैठ जाते हैं। चुनाव और सत्ता की परवाह है मोदी को, बल्कि जनता की परवाह नहीं है। ये बात आज priyanka gandhi ने वलसाड में कही। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि अपने खरबपति जो मित्र हैं उन्हीं का फायदा मोदी जी को दिखता है और उनके 16 लाख करोड़ रुपए माफ कर दिए। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि 5 और 6 उद्योगपतियों का ही फायदा करता है और 20,000 करोड़ रुपए का नया संसद बन सकता है, लेकिन किसानों के कर्ज माफ नहीं हो सकते। साथ में उन्होंने कई एग्जाम्पल्स दिए कि आ, महिलाएं मोदी जी को माला पहनाती हैं कि देखिए महिला आरक्षण बिल आ, पास हो गया है, लेकिन उन महिलाओं को ये नहीं पता है कि अभी 5 से 6 साल लग जाएंगे उस महिला आरक्षण बिल को लागू करने में। तो उन्होंने कहा था कि नीयत में खोट है। आज 2-3 बार उन्होंने ये बात कही कि मोदी सरकार की नीयत में खोट है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आप अपने बच्चों का भविष्य उज्जवल उज्जवल कैसे बनाएंगे। मोदी जी बच्चों का भविष्य उज्जवल कैसे बनाते हैं? 5 किलो के राशन का बोरा देकर। और फिर वो जनता से पूछती हैं और बड़े पुरजोर तरीके से उन्होंने पूछा कि क्या 5 किलो राशन के बोरे पर आपके बच्चों का भविष्य बन जाएगा? ये बात उन्होंने बार-बार पूछी है कि 5 किलो राशन देकर मोदी जी पूरे देश के गरीबों पर एहसान जताने की कोशिश कर रहे हैं और ये सोचते हैं कि 5 किलो राशन अगर हम गरीब जनता को दे देंगे तो वो चुप हो जाएगी। तो उन्होंने कहा कि ये है आज की परिस्थिति। और उन्होंने यही कहा कि एक तरफ मोदी जी के दावे हैं कि हमने 10 साल में ये कर दिया, हम आ, हमारे पास सत्ता ही सत्ता है, हमारे पास ताकत ही ताकत है, और दूसरी तरफ जूझती हुई जनता है जो कि महंगाई बेरोजगारी से लगातार जूझ रही है। साथ में उन्होंने अपने मैनिफेस्टो की उपलब्धियां बताई, लेकिन साथ में ये भी कहा कि मोदी जी की एक ही कोशिश है कि इस लोकतंत्र को कैसे कमजोर किया जाए, विपक्ष पर हमला किया जाए। और साथ में फिर जनता से वो पूछ रही थी आंखों में आंखें डालकर कि पूरा विपक्ष भ्रष्ट है, तो क्या केवल मोदी जी ही ईमानदार हैं? इस बात पर भी ताली बजी। और साथ में उन्होंने जिक्र किया कि कैसे congress के अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है, 150 सांसदों को संसद के बाहर निकाल दिया गया था, अपार मीडिया है, अपार सत्ता है और दूसरी तरफ लोगों की सच्चाई है। तो उन्होंने यही कहा कि जनता अपने वोट की कीमत को समझे और साथ में उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड्स का भी जिक्र किया कि आ, किस तरह से चंदा चोरी की गई है, वसूली की गई है, केस डाला गया, चंदा लिया गया, फिर केस को विड्रॉ कर लिया गया। ये तमाम एग्जाम्पल्स उन्होंने दिए थे कि ये पहली बार आ, ऐसा लग रहा है कि जो झूठ का सिलसिला जो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने शुरू किया है वो सिलसिला कहीं भी थमने को नहीं आ रहा है। इस बात का जिक्र भी priyanka gandhi ने अपने भाषण में आज किया कि अब हमारा देश पांच साल Modi जी को और नहीं झेल सकता। और उन्होंने कहा कि एक भी काम की बात उन्होंने दस साल में नहीं की, केवल और केवल यही बताया कि सत्तर सालों में कुछ नहीं किया गया है और केवल वो इवेंट्स करते हैं और दुनिया में घूमते रहते हैं। और आज जनता जब पूछ रही है उनका रिपोर्ट कार्ड तो वो घबरा गए हैं। और दुनिया के सबसे बड़े, इतने बड़े नेता हैं, लेकिन वो लोगों को पानी नहीं दे सकते। वो वलसाड की जनता जहां पानी की दिक्कत से जूझ रही है, उसी जनता को एड्रेस करते हुए वो कहा कि वो इतने बड़े नेता हैं, इतने बड़े सत्ताधारी इंसान हैं, लेकिन वो पानी लोगों को नहीं दे सकते। और फिर उन्होंने साथ में कहा कि Modi जनता से माफी मांगे, क्योंकि मंच पर आकर वो किस तरीके से हल्की बातें करते हैं। उन्होंने कहा कि मनमोहन सिंह भी प्रधानमंत्री थे, वाजपेयी जी भी प्रधानमंत्री थे, जो कि बहुत सभ्य प्रधानमंत्री थे, लेकिन ये देश के पहले प्रधानमंत्री हैं जो इस तरीके से जनता के सामने मंच पर आकर झूठ बोलते हैं। और Modi जी को इस बात की शर्म नहीं आती कि कैसे वो जनता की आंखों में आंखें डालकर झूठ बोलते हैं। और साथ में ये भी उन्होंने कहा कि ये छप्पन इंच का सीना नहीं है, हमारे लिए वो कुछ भी बोलते रहे, हमारा लोहा, हमारा सीना लोहे, लोहे का है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके की बातें आजकल Modi जी कर रहे हैं, उन्होंने अपनी बातों के जरिए पूरे पॉलिटिकल डिस्कोर्स का जो स्तर है इतना ज्यादा गिरा दिया है कि वो अब एक मजाक बन गया है। इन सारी बातों को भी priyanka gandhi ने अपने भाषण में कहा। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि किस तरीके से मैनिफेस्टो की चर्चा इस समय सबसे ज्यादा Modi जी के ही द्वारा हो रही है और बड़ी-बड़ी बातें कर, किया गया था Modi जी की तरफ से, लेकिन दस सालों में केवल और केवल देश के साथ अन्याय किया है। और फिर उन्होंने अपनी राहुल की यात्रा को जस्टिफाई करने की कोशिश की कि इसीलिए राहुल यात्रा लेकर निकले थे, न्याय यात्रा निकली, फिर उसके पहले भारत जोड़ो यात्रा निकली थी, ताकि जो गरीब किसान है, दलित है और किस तरीके से उनको न्याय चाहिए, उस यात्रा ने न्याय की गुहार एक तरीके से लगाई है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आदिवासियों के लिए जब वो बात कर रहे थे, क्योंकि एक आदिवासी बहुल इलाका है, तो आदिवासियों को एड्रेस करते हुए भी उन्होंने कहा कि समान अधिकारों को, अधिकारों की बात होनी चाहिए। जब हमारी सरकार आएगी तो जो वन अधिकार कानून है उसको हम लागू करेंगे, S C S T सब प्लान्स लाएंगे, ये सारी बातें कही थी। लेकिन जिस तरीके से आज मोदी जी को छलनी छलनी किया है priyanka gandhi ने, शायद ही congress के किसी नेता ने इस तरीके से उनको बेनकाब किया हो। एक बात जो उन्होंने आदिवासियों को संबोधित करते हुए कही थी और वो थी कि एक तीर एक कमान, आदिवासी का सम्मान। और साथ में उन्होंने ये भी कहा जनता से कि आप मुझसे दूर बैठे हुए हैं लेकिन हम दिल के करीब हैं, यानी कि हम आपकी आवाज को लेकर बात कर रहे हैं, हम आपके अधिकारों की बात कर रहे हैं। और एक तरफ प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं जो कि बड़े-बड़े दावे करते हैं, लेकिन दावों में भी पूरा झूठ उनका छिपा हुआ है और आज वो झूठ बेनकाब हो गया है, क्योंकि जनता पूछ रही है कि 10 सालों में बोला बहुत, लेकिन उन्होंने क्या किया। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि बड़े-बड़े आंदोलन आप लोगों ने किए, समानता की लड़ाई सबने लड़ी, अधिकारों की लड़ाई ली लड़ी, लेकिन आज मोदी जी ने वो सारी चीजों को अपने झूठ से ही धराशाही कर दिया है। तो वाकई में जिस तरीके का आज भाषण था उससे आज bjp तिल मिलाएगी, bjp की ट्रोल आर्मी वो भी तिल मिलाएगी। एंड I am sure कि आज उस तरीके का जवाब अब ट्रोल आर्मी तैयार रखेगी या तो प्रियंका की मीम्स बनवाएगी। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आप मेरी दादी को आपने नहीं छोड़ा, आपने मेरे पिता को नहीं छोड़ा, आपने मेरे बच्चों को नहीं छोड़ा, मेरे पति को नहीं छोड़ा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हम जनता की आवाज को उठाते रहेंगे। तो आज भाषण का जो टोन एंड टेनर था प्रियंका का, वो बहुत ही टारगेट, बहुत ही अग्रेसिव और बहुत ही टारगेटिंग था। और उस भाषण को सुन के बिल्कुल यही लग रहा था कि वो अपनी बातें हल्के स्वर में कह रही हैं, लेकिन इस तरह से कर रही हैं जहां पर मोदी जी को सबसे ज्यादा चोट पहुंचती है। ये वो सारे सवालों के जवाब थे जो कि मोदी जी उन सवालों को ना तो मुंह से बोलते हैं, ना उसको एड्रेस करना चाहते हैं, और उन सवालों से bjp कोसों दूर भागने की कोशिश करती है। उन सारे मुद्दों को priyanka gandhi ने एड्रेस करने की कोशिश की है, चाहे वो संविधान हो, चाहे महंगाई हो, चाहे बेरोजगारी हो। साथ में उन्होंने ये भी प्रॉमिस किया कि अगर congress की सरकार आती है या indiaalliance की सरकार आती है तो किस तरीके से समाज के हर तबके को न्याय मिलेगा, चाहे वो किसान हो, चाहे गरीब हो और चाहे वो नवयुवक हो, हर किसी समाज के तबके की न्याय की बात उन्होंने की। और साथ में ये भी याद दिलाया कि एक तरफ न्याय का मॉडल मोदी जी का था, जिन्होंने बड़ी-बड़ी बातें की, केवल ये कहा कि देखिए 70 सालों में कुछ नहीं हुआ, लेकिन आज जब जनता बेहाल हो रही है, पूछ रही है, तो मोदी जी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। और साथ में उन्होंने ये कहा कि मोदी जी जो इस समय बकवास कर रहे हैं पब्लिक मंचों से, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो अपना संतुलन खो बैठे हैं। साथ में हंस के भी उन्होंने ये कहा कि उम्र का तकाजा है, वो तो लाइटर टोन में बात थी, लेकिन लबो लबाब यही था कि मोदी जी ने अपने पद की गरिमा को खो दिया है और आज पूरा विश्व एक तरीके से हंस रहा होगा उनको देख के। तो आज जो priyanka gandhi का भाषण था वो भाषण ऐसा था कि समाज का हर तबका उनसे अपने आप को रिलेट करेगा, लेकिन सबसे ज्यादा चोट पहुंचाने वाला भी भाषण था वो मोदी जी के लिए, क्योंकि मोदी जी के पास priyanka gandhi की किसी भी तर्क का जवाब नहीं है। आखिर क्या कहेंगे, मंगलसूत्र पे भी उन्होंने जवाब दिया था, मंगलसूत्र के की बात उन्होंने करना बंद कर दी। अब आज जिस तरीके से एक अटैकिंग मोड में priyanka gandhi नजर आई थी, तो अब ये देखना होगा कि आने वाले जो चरण है और अब अगला जो चुनाव है 7 मई को है, तो अभी काफी समय है और किस तरीके का नैरेटिव bjp गढ़ने की अब कोशिश करेगी। लेकिन priyanka gandhi की बातों का जवाब मोदी जी के पास नहीं है। आज ये वलसाड की जनता ने भी सुन लिया। आप बने रहिएगा मेरे साथ Ajit Anjum जी के प्लेटफॉर्म पर। Thank you so much.